दो हज़ार उन्नीस में मंदिर बन गई। आप यहाँ पर काम क्यों नहीं लगा? आपने अगर नक्शा पास किया होता तो काम लग जाता। जब नक्शा ही नहीं पास किया आपने तो काम कहाँ लग जाएगा?
राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का विवाद, आखिर क्या है कड़वा सच? क्यों अब तक अयोध्या की मस्जिद का निर्माण शुरू नहीं हुआ? क्यों बाबरी के आँसू बहाने वाले ठंडे पड़ गए हैं? क्या सच में लड़ाई मस्जिद के लिए थी या फिर सच कुछ और ही था? आइए जानते हैं। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएँ ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। राम मंदिर और बाबरी मस्जिद ये दोनों ऐसे रिलीजियस स्ट्रक्चर के नाम हैं जिनके बारे में आज भी अगर कोई सुन लेता है तो उसे बरसों से अब तक के संघर्षों की कहानी याद आ जाती है। वाकई में दोस्तों, राम मंदिर और बाबरी मस्जिद के लिए भारत में जो विवाद खड़ा हुआ था ना, वो शायद आज तक किसी भी देश में नहीं हुआ होगा। एक तरफ देखा जाए तो भारत एक ऐसा देश है जहाँ ज्यादातर सभी धर्मों के लोग अपने अपने तरीके से रहते हैं, उन्हें किसी बात की कोई रोकी टोकी नहीं होती। लेकिन फिर भी जिस तरह भारत में धर्मों के खिलाफ लोगों के धरने शुरू होते हैं वो सहने योग्य नहीं है। वहीं राम मंदिर और बाबरी मस्जिद के विवाद के लिए जब भी बात की जाती है तो जनाब ये वो विवाद है जिसमें लाखों लोगों ने अपनी जान की परवाह किए बिना अपने आप को कुर्बान कर दिया। बरसों से सनातनियों ने अयोध्या में बने राम मंदिर के लिए जो संघर्ष किया था वो कोई आम बात नहीं है। अयोध्या में राम मंदिर को बनाने में हिंदू राम भक्तों की वो आस्था थी जिसके लिए उन्होंने पीढ़ियों तक गंवा दी। और इस बात में कोई शक नहीं है कि धार्मिक केस में सबसे ज्यादा लंबा चलने वाला केस राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का ही है। यानी इस हिसाब से समझा जा सकता है कि भारत में धर्म के लिए लोगों में कितनी तनातनी चलती है, लेकिन जबकि शायद धर्म के लिए इतने मनमुटाव होने का कोई सवाल ही नहीं बनता। खैर, बात धर्म की चल रही है तो आपको बता दें कि बाकी देशों में कुछ समझाने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों, भगवान श्री राम के फुटप्रिंट्स दुनिया के लगभग बारह देशों से ज्यादा देशों में हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि वहां हिंदू धर्म को फॉलो करने वाले लोग की आबादी मल्टीट्यूडनस यानी कि बहुसंख्यक नहीं है, पर इन सब के बावजूद इन देशों में हिंदू धर्म के भगवानों राम मंदिर को लेकर किसी भी तरह का विवाद नहीं है। वहां भगवान श्री राम को लेकर या फिर हिंदू धर्म के किसी भी भगवानों को लेकर किसी भी तरह का मनमुटाव, दंगा या लड़ाई वगैरह कुछ नहीं होती। इन बातों से आप कुछ समझ पा रहे होंगे कि एक तरफ वो देश है जहां हिंदुओं की आबादी बहुसंख्यक नहीं है, वहां किसी भी तरह का तनाव सुनने को नहीं मिलता, लेकिन दूसरी तरफ हमारा देश भारत, जिसे हिंदुस्तान के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ हिंदू धर्म को फॉलो करने वाले की आबादी बहुसंख्यक में भी है। हमारा देश तो वो देश है जहां की पवित्र भूमि अयोध्या में श्री राम का जन्म हुआ, लेकिन इन सब के बावजूद भी यहाँ उन्हें लेकर इतना विवाद है। खैर, यहाँ एक सवाल आपके मन में उठ रहा होगा कि भाई ये लड़ाई, ये विरोध तो धर्म के लिए है। कुछ लोगों का भी ये भी कहना है कि जहां किसी समय पर मुसलमानों की बाबरी मस्जिद हुआ करती थी, वहीं राम मंदिर बन रहा है, तो ये विरोध होना तो बनता है। पर जरा आप खुद ही सोचिए, क्या सच में ये विरोध मस्जिद को लेकर था? लगभग पाँच सौ सालों से चल रहा आ रहा राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का ये केस क्या केवल धर्म के स्ट्रक्चर के लिए ही चल रहा था, या इस विवाद के काले सच को भी जाना नहीं गया है कभी?
खैर, चलिए हम मान लेते हैं कि यह विवाद मस्जिद के लिए था, तो अब तक अयोध्या में बनने वाली मस्जिद क्यों नहीं बनी? क्यों वो जमीन अब तक खाली पड़ी है? इस्लाम के लोगों का विरोध यही तो था कि बाबरी मस्जिद को तोड़ा न जाए, और अब अगर इस बड़े विवाद की वजह मस्जिद ही थी तो इस जगह के बदले जब फैसला सुनाते हुए बाबरी मस्जिद के पक्ष में पांच एकड़ की जमीन दे दी गई थी तो वो अब तक खाली क्यों है? 2019 से लेकर अब तक 22 जनवरी 2024 में राम मंदिर का उद्घाटन कर दिया गया। लगभग चार सालों में भव्य राम मंदिर बनकर तैयार हो गया। इस हिसाब से अब तक मस्जिद को तो बन जाना चाहिए था ना। यहाँ राम मंदिर के निर्माण की बात करें तो बहुत से लोगों के मन में ये बात चल रही होगी कि भाई राम मंदिर तो सरकार के द्वारा बनवाया गया होगा ना, तो मस्जिद के लिए भी सरकार को सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन दोस्तों ये सोच गलत है, क्योंकि राम मंदिर को सरकार के द्वारा नहीं बल्कि राम भक्तों के द्वारा बनवाया गया है, जो बरसों से सपना लेकर बैठे थे कि अपने रामलला के भव्य भवन को हम बनाएंगे। जी हां, असल में भारत के लगभग 20 करोड़ से ज्यादा परिवार राम मंदिर के निर्माण के लिए 5000 करोड़ से भी ज्यादा का दान दे चुके हैं, जिससे भव्य मंदिर बन पाया है। वहीं फैसले के समय मुस्लिम पक्ष को भी कहा गया था कि आपको भी जमीन दे दी गई है, अब आपको फंड जमा कर भव्य मस्जिद का निर्माण कराना है, लेकिन वो जमीन तो आज भी खाली पड़ी हुई है। वहीं हम हिंदू पक्ष में राम मंदिर के लिए बात करें तो देश भर से राम भक्तों ने मंदिर के खजाने को दान से इस कदर बेहिसाब भर दिया है कि मंदिर ट्रस्ट की तरफ से करीब 40 से ज्यादा जगहों पर भंडारे का आयोजन किया गया है। जी हां, और यह हर रोज होता रहा है ताकि अयोध्या में कोई भी भूखा न रह जाए, जिसके लिए देश भर से लगातार लोग दान दे रहे हैं। एक तरफ हिंदू लोग हैं जो लगातार दान पुण्य कर रहे हैं और उनके लिए अब जगह भी कम पड़ रही है। वहीं मुस्लिम लोग जो इतना भी दान नहीं दे रहे कि भैया मस्जिद का निर्माण भी शुरू हो जाए। जी हाँ, सही सुना आपने, मस्जिद को बनवाने के लिए लोग दान नहीं दे रहे। यकीन नहीं हो रहा होगा ना आपको, चलिए यकीन दिलाते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मुस्लिम पक्ष को उनकी मस्जिद के लिए अयोध्या से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी धन्नीपुर गांव में जमीन दे दी गई थी और जो अब भी खाली है। वहां के लोगों से बात की गई तो उनका कहना है कि सरकार की वजह से अब तक मस्जिद नहीं बनी, जबकि निर्माण के लिए फंड ही नहीं है। चलिए आपको ये क्लिप दिखाते हैं।
आप यहाँ पर काम क्यों नहीं लगा? आपने अगर नक्शा पास किया होता तो काम लग जाता। जब नक्शा ही नहीं पास किया आपने तो काम कहाँ लग जाएगा? कमेटी बनी थी तो उसने वो भी कहा था ना चंदा हम बाहर से भी लेंगे ना, ऐसा तो कहा नहीं था, वो बिल भी नहीं पास हुई।
कुछ का यह भी कहना है कि नक्शा ही पास नहीं हुआ, तो कुछ लोगों ने कहा है कि ये बिल की बात है। वहीं कुछ कहते हैं कि मस्जिद बनवाने वाले लोग जो आया करते थे वो नहीं आते, लेकिन इन सब को मिलाकर साफ बात यह है कि दान ही नहीं है। पर ऐसा क्यों, यही सवाल होगा ना आपका। तो इसका जवाब है केस। जी हाँ, मुस्लिम पक्ष को तो केवल केस जीतना था, तभी तो सभी फंड को उन्होंने कानूनी लड़ाई में लगा दिया। असल में दोस्तों सच बात तो यह है कि मुस्लिम पक्ष के पास दान तो आया था, लेकिन उन्होंने उसे कानूनी लड़ाई में ही बर्बाद कर दिया। अंधाधुंध पैसा खर्च किया केस के लिए। जब यह केस चल रहा था तब तक मुस्लिम पक्ष के पास अलग अलग रिसोर्सेज से फंड आता रहा था पर जब तक इस केस का फैसला नहीं आया था, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसला सुनाने तक मुस्लिम पक्ष ने जमकर करोड़ों रुपए इस कानूनी लड़ाई में लगा दिए। और आज क्या ट्रस्ट के पास पैसा ही नहीं है। केस के दौरान जमकर पैसा आ रहा था, तो अब क्या हुआ जनाब? कड़वा सच तो यह है कि दोस्तों ये मामला मस्जिद के लिए तो था ही नहीं, बल्कि उनकी मंशा तो ये थी कि किसी भी तरह राम मंदिर को रोका जाए। सच बात तो यह है कि मस्जिद में तो किसी की दिलचस्पी थी ही नहीं, क्योंकि उनके लिए तो ये केवल एक प्रॉपर्टी डिस्प्यूट थी जो ऐसे ही खंडहर पड़ी हुई थी और ना ही उसमें कोई नमाज पढ़ता था। कुल मिलाकर कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं था। लेकिन जैसे ही राम मंदिर बनने की मांग हुई तो इतना बड़ा विवाद बन गया। दोस्तों, भारत के हिंदुओं के लिए अयोध्या उतना ही खास महत्व रखता है जितना मुस्लिम समाज के लिए मक्का और मदीना, क्योंकि हिंदुओं के लिए भगवान श्री राम का जन्म स्थान इसी स्थान को माना गया है, इसलिए यह स्थान सभी हिंदुओं के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। इमेजिन कीजिए दोस्तों, अगर उस समय मुस्लिम समाज के लोग धर्मनिरपेक्षता दिखाते हुए अगर मान लेते कि उनके लिए ये जगह कोई महत्व नहीं रखती, आप ये जगह ले लीजिए, तो देश आज अलग ही रूप में होता। खैर दोस्तों, जो कुछ भी हुआ उसे भूलने में ही भलाई है और जो कुछ भी हुआ है वो कानूनी तरीके से ही हुआ है। अब बस सभी मुसलमानों को इसका स्वागत करना चाहिए और हिंदुओं को बधाई देनी चाहिए। सो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।